Hello friends, good afternoon. कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज 9 दिसंबर 2021 और आज की इस वीडियो हम लोग 9 दिसंबर के दैनिक रोजगार समाचार को देखेंगे। यहाँ पे आप लोग मुख्य खबरें देख सकते हैं। इन सभी खबरों को अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे। जैसे B.Ed करने के लिए ग्रेजुएशन में कितने परसेंटेज होने चाहिए, जैसे जितना मांगता है ग्रेजुएशन में उतना नहीं है। जैसे आप लोग पोस्ट ग्रेजुएशन किए हैं तो उसमें कितना परसेंटेज होना चाहिए, और जैसे पीजी बेस से करते हैं B.Ed तो कितने साल का होगा, एक साल का कि दो साल का, अभी हम लोग डिटेल में बात करेंगे B.Ed के बारे में। उसके बाद लेखपाल भर्ती का जो है जल्द जारी होगा विज्ञापन। आप सभी को पता है कल जो है इसका ऑफिशियल सिलेबस जारी कर दिया गया है, मैंने उसकी जो है वीडियो भी बनाया था। उसके बाद UP TET exam date के बारे में अपडेट आई है। परसों अभी बयान आया था कि यूपी टेट का जो एग्ज़ाम होगा वो दिसंबर में ही होगा, अब जो है दिसंबर में नहीं होगा। अभी हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि टेट का जो एग्ज़ाम है कब हो सकता है। उसके बाद टेट के एडमिट कार्ड में जो है बदलाव होगा, ठीक है। कभी चर्चाएं हो रही थी कि पुराने वाले से ही जो है काम चल जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं B.Ed करने के लिए ग्रेजुएशन में कितने परसेंटेज होने चाहिए, ठीक है। देखिए, B.Ed करने के लिए ग्रेजुएशन में 50% होने चाहिए, 50%। अगर आप लोग जनरल ओबीसी हैं, जनरल ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपके ग्रेजुएशन में 50% होने चाहिए। अगर एस सी एस टी हैं तो आपके 45% हैं, तब भी आप लोग B.Ed कर सकते हैं, ठीक है। जनरल के लिए और ओबीसी के लिए 50% ग्रेजुएशन में होने चाहिए। जैसे जिनका 50% ग्रेजुएशन में नहीं है वो लोग जैसे पीजी किए हैं तो उनका पीजी में जो है 50% होना चाहिए, ओके, तभी आप लोग B.Ed कर सकते हैं। और पीजी बेस से जैसे आप लोग करते हैं B.Ed तो आपका 2 ईयर का ही होगा, ठीक है। जब तक नई शिक्षा नीति स्टार्ट नहीं होती है तब तक आपका जो है 2 वर्ष का ही B.Ed होगा, ठीक है। जब नई शिक्षा नीति जो है लागू हो जाएगी तब जो है आपका B.Ed 1 वर्ष का हो जाएगा पीजी के बेस से, ठीक है। अभी आपका 2 वर्ष का ही B.Ed होगा। तो समझ में आ गया होगा। और B.Ed से संबंधित कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आपको 2022 में यूपी से B.Ed करना है तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। 2022 के लिए क्लासेस मैं बहुत ही जल्द स्टार्ट कर रहा हूँ और एक दो क्लासेस हो भी गई हैं, थोड़ा हेल्थ प्रॉब्लम है उसी की वजह से जो है क्लासेस अभी नहीं आ पा रही हैं। और आज जो है बहुत लेट वीडियो आ रही है, फीवर की वजह से जो है आज जो है बहुत ही लेट वीडियो आ रही है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये आज की अपडेट है। लेखपाल भर्ती का जल्द जारी होगा विज्ञापन, 4 विषयों में होगी परीक्षा, 100 सवाल पूछे जाएंगे। यूपी ट्रिपल एस सी ने जारी किया परीक्षा का पाठ्यक्रम। इसकी मैंने स्पेशल वीडियो बनाई थी, कल आप सभी लोग देखे भी होंगे, उसमें मैंने बताया था 100 प्रश्न होंगे, 100 नंबर के होंगे, निगेटिव मार्किंग भी होगी 1/4, ठीक है।
यहाँ पे देख सकते हैं, राज्य सरकार की मंशा के मुताबिक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एससी ने बहु प्रतीक्षित लेखपाल के रिक्त पदों पर भर्ती की तैयारी पूरी कर ली है। बहुत जल्द इसका नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। और आज हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीटेट के बेस्ट प्रैक्टिस सेट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की ये प्रैक्टिस सेट की बुक है। आप सभी को पता है कि सीटेट का जो एग्जाम है 16 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है और अब जो है बचे हुए समय में आपको प्रैक्टिस करना है। सबसे बेस्ट बुक है चक्षु पब्लिकेशन की बुक है। इसका आप लोग कवर पेज देख सकते हैं। दस प्रैक्टिस सेट, पाँच सॉल्व पेपर आपको देखने को मिलेंगे। ये प्राइमरी लेवल की बुक है, एक से पाँच तक के लिए पांचों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। हिंदी इंग्लिश के भी आपको देखने को मिलेंगे। लैंग्वेज में जैसे आप लोग इंग्लिश लिए हैं, संस्कृत लिए हैं, तो दोनों देखने को मिलेंगे। ये जो बुक है आपको हर मार्केट पे आसानी से मिल जाएगी। आप लोग इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर करके घर बैठे मंगवा सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, तो आप लोग ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। नीचे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, ये दिया गया है यहाँ पे। तो बहुत ही अच्छी बुक है, चक्षु पब्लिकेशन की ये प्रैक्टिस सेट की बुक है सीटेट एग्जाम के लिए। और चक्षु पब्लिकेशन की जो है सीटेट एग्जाम के लिए हर सब्जेक्ट की अलग अलग भी बुक आती है, तो अलग अलग भी आप लोग ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं UP TET exam date के बारे में कि कब जो है यूपी टेट का एग्जाम हो सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये आज की अपडेट है, परीक्षा दिसंबर में संभव नहीं है। यूपी टीटी को जो है दोबारा से एक महीने में कराना किसी सूरत में संभव नहीं है। हाल ही में बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने दिसंबर में दोबारा परीक्षा कराने की बात कही थी, लेकिन आयोजन से जुड़े लोगों का मानना है कि जनवरी के दूसरे सप्ताह के बाद ही परीक्षा हो सकती है, यानी कि जनवरी के लास्ट वीक में यूपी टेट का एग्जाम होगा 2022 में, ठीक है। दिसंबर में किसी भी सूरत में एग्जाम नहीं होगा यूपी टेट का, लास्ट जनवरी में आपका एग्जाम होगा। और टीटी के जो हैं प्रवेश पत्र फिर से जारी होंगे, पुराने वाले से काम नहीं चलेगा, न्यू एडमिट कार्ड इसके जारी किए जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आज की यानी कि 9 दिसंबर की यही थी अपडेट। ऐसी अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। और B.Ed से संबंधित कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.